Hello everyone, good evening, good evening. कैसे बेटा? उम्मीद करते हैं सारे बच्चे मस्त होंगे, दुरुस्त होंगे, तंदुरुस्त होंगे और ज़बरदस्त तरीके से अपनी पढ़ाई में व्यस्त हो चुके होंगे। जैसा कभी, जैसा आप लोग बेटा जी कल हम लोगों ने जो क्लास देखी जिसका नाम है January night इंग्लिश रीडर से पहला चैप्टर है, हम लोगों ने बात किया, उसके पूरे एक्सप्लेनेशन की, अच्छे से आपको समझ में आया होगा। लेकिन उसकी कुछ स्लाइड्स बच गई थी, उनको आज हम लोग कवर करेंगे। उसके बाद फिर हम लोग कुछ क्वेश्चन आंसर इंपॉर्टेंट बात करेंगे उस चैप्टर से रिलेटेड, ठीक है। तो मेरे प्यारे बच्चों, मैं आपका इंग्लिश एजुकेटर रविकांत सर आपके इस प्यारे से ऑनलाइन प्लेटफॉर्म Vidyakul में सारे बच्चों का मोस्ट welcome करता हूं। तो जल्दी से आ जाओ आप लोग, क्लास में बिल्कुल भी देरी नहीं होनी चाहिए। क्लास स्टार्ट हो चुकी है, बिल्कुल शानदार तरीके से सारी चीज़ें आपको समझ में आने वाली है इस क्लास में, ठीक है। तो हम सबसे पहले क्या काम करेंगे, कल वाली स्लाइड्स के जो कुछ कॉन्सेप्ट रह गए थे, मतलब दो तीन पैराग्राफ हमारा रह गया था, उसको आज एक्सप्लेन कर लेंगे। इसके बाद फिर हम लोग क्वेश्चन आंसर की चर्चा करेंगे, ठीक है। तो चलिए मेरे प्यारे बच्चों, आप लोग अगर सेशन में पहली बार आए हैं तो एक बार चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिए, और आप लोग जितने भी बच्चे जुड़ चुके हैं लाइक कर दीजिए सारे बच्चे। तो सभी को भैया प्रणाम है, नमस्ते, नमस्कार है। स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। ये है आपका पहला चैप्टर Poos ki Raat January night, English reader book है। बहुत सारे बच्चों में ये है कि बुक ही नहीं पता है उन लोगों को, तो बेटा जी आपके ये बुक से कम से कम दस बारह नंबर का क्वेश्चन इससे बनता है ये बुक से, ठीक है। तो आप लोग जो नहीं लिए हैं ले लीजिए और चैप्टर को अच्छे से कवर कर लीजिए। तो चलिए बात करते हैं part number four. The leaves were all burned up, darkness covered the orchard again, under the ashes few embers smoldered, and when a gust of wind blew over them, they stayed and and briefly then the flicked out, ठीक है, flickered out again। कह रहा है the leaves were all burned, मतलब यहाँ तक हम लोग पढ़ चुके थे कि हल्कू का जो कुत्ता, जो उसके साथ जो कुत्ता था झबरा, वो क्या था, खेत के इधर उधर घूम रहा था, उन जानवरों की आवाज सुनकर भौंक रहा था और हल्कू को ठंडक ज्यादा लगने लगी। तो उसने क्या किया, the leaves वर, उसने पत्तियों को इकट्ठा किया और जलाया, लेकिन कुछ समय के बाद पत्तियां भी जल गईं। तो वही कह रहा है the leaves were all burned, सारी पत्तियां जल गईं, डार्कनेस कवर्ड, और फिर अंधेरा हो गया, ऑर्चर्ड, उस आम के बगीचे में, ठीक है, under the ashes of few embers smoldered, उस जो राख से जो है कुछ गर्मी निकल रही थी, जैसे आग जलने के बाद जब राख बन जाती है तो कुछ ऊष्मा जो उसमें बची थी वो smoldered and when a gust of wind blew, और जब हवा ठंडी ठंडी बह रही थी तो वो जो गर्मी थी वो भी ठंड में बदल जा रही थी। Over them they stirred up briefly, ठीक है, then flickered out again, और फिर वह बाहर निकल आया, मतलब थोड़ी सी गर्माहट उसे लगी, लेकिन जैसे जैसे ठंडी हवा बह रही थी वह धीरे से शांत हो गई, वो जो आग थी वो भी नष्ट हो गई और वो बाहर निकल आया। चलो Halku wrapped himself up in the shawl again and sat by the warm ashes humming a tune. Halku wrapped himself and, uh, ठीक है, wrapped himself up in his shawl. एक शॉल जो था उससे अपने को पूरी तरह से ढक लिया, बांध लिया ऐसे चारों ओर से। अगेन फिर से, and sat by the warm ashes, और वो जो जली हुई राख थी उसके बगल में बैठ गया। हमिंग अ ट्यून, दांत किटकिटाते हुए। हमिंग अ ट्यून का मतलब होता है दांत किटकिटाते हुए, ठंडी में जैसे ठंडक लगती है तो दांत किटकिट किट करते हैं ना। Though the fire had warned him thou, but as the cold began of the spread of left of the dropsy. कह रहा है the fire had down, मानो लग रहा है कि आग उसे संकेत कर रही है, चेतावनी दे रही है। Through but as the cold began, लेकिन हवा भी लगातार ठंडी ठंडी बह रही थी, ठीक है, और उसे ठंडक हवा महसूस हो रही थी। Jabra gave loud bark and ran towards the field. Jabra बार बार उस खेत के चारों ओर भौंक रहा था और उस खेत के चारों ओर घूम रहा था उन जानवरों को हटाने के लिए। Halku realise that this the meant of the pack of wild animals had probably broken into the field. Halku realise, Halku को ऐसा आभास हो गया कि this mean, इसका मतलब ये हुआ a pack of wild animal, pack of का मतलब होता है जानवरों का जो झुंड है, probably broken into the fields, उसके खेतों को नष्ट कर दिए होंगे। They might be the नील गाय, वो नील गाय हो सकती थी। He he distinctly heard the noise of other moving around, उसने जो है उनके दौड़ने की, घूमने फिरने की आवाज़ सुनी खेत में। Then air seemed to him they must be grazing the began to the hear and sound of the nibbling. और ठंडी ठंडी जो हवा बह रही थी उसके कान में सनसना रही थी वो हवाएं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। He thought no with Jabra around no animal can get. उसने विचार किया कि नहीं, with Jabra around no animal, ना तो कोई वहां पर झबरा दिखाई दे रहा था, महसूस हो रहा था, और ना ही कोई जानवर। Can get into the fields. Held trip and the shreds, I must have been mistaken. लगता है मुझसे कोई गलती हो गई, ऐसा महसूस हुआ। Now there is no sound, अब कोई आवाज नहीं आती है at all. How could I have been mistaken, मुझे लग रहा है कि कहीं ना कहीं मुझसे ये गलती कैसे हो गई। ही शाउटेड, वह जोर से चिल्लाया, झबरा झबरा झबरा, वेंट ऑन बार्किंग, ठीक है, जो भौंक रहा था वो जोर जोर चिल्लाया। And did not come to him, लेकिन जबरा दोबारा वापस नहीं आया। The again there was a sound of the munching and crunching in his field. The again फिर से जो है मंचिंग एंड क्रंचिंग का मतलब होता है जैसे जो जानवर होते हैं फसल को जब चरते हैं तो चरने की आवाज जो निकल रही थी वो खेत से निकल रही थी। He could not have been mistaken this time, ठीक है, लगता है इस समय उससे कोई ना कोई गलती हो सकती नहीं हो सकती थी। It really hard to the thing, उसे वास्तव में इस बात पर, ठीक है, दर्द हुआ था उस विचार में about getting from the where he was, कि वो कुत्ता वहां झबरा जरूर होगा। It was so comfortable there, और वहां वहां ठीक है, ठीक है। That is the seemed intolerable to go to the field in this cold, इस ठंडक में वो खेत कैसे जाए। चेज आफ्टर एनिमल्स, और उन जानवरों से सामना कैसे करे। ही डिडंट स्टिर, वह अपनी जगह पर बैठा रहा, वहां नहीं गया। He shouted at the top of his lungs, वह अपने जोर से, मतलब जैसे लंग्स का मतलब तो अपने फेफड़ों के दम से जोर से चिल्लाया, ठीक है। हीलो हीलो हीलो, मतलब जब उसने झबरा को बुलाया तो झबरा नहीं सुना, तो उसको लग गया कि अब झबरा मेरी बात आवाज नहीं सुन पा रहा है, दूर कहीं निकल गया होगा। तो वह नील गाय के रूप में हीलो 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 ऐसे शब्द को वह जोर से चिल्लाने लगा कि जानवर भग जाए। झबरा स्टार्टेड बार्किंग अगेन, और झबरा फिर से भाग, भौंकने लगा। There were animal eating his field just when the crop was ready. जब फसल तैयार होने के थी तब सारे जानवरों ने इसकी फसल को चर लिया। What a fine crop it was, कितनी अच्छी फसल थी। And these cursed animals were destroying, और ये जानवरों की लग रहा कि श्राप लगी हुई है, मेरी पूरी की पूरी फसल नष्ट हो गई। With a firm resolve he got up, took a few step, ठीक है, विद अ फर्म रिजॉल्व, और बस थोड़े से कुछ स्टेप का मतलब कुछ ही दिनों के बाद फसल तैयार थी काटने के लिए, लेकिन फसल नष्ट हो गई। But suddenly a blast of wind pierced him with a sting like the scorpions, ठीक है, लेकिन अचानक जो है एक हवा की, ठीक है, ठंडी हवा बही उसके लिए, with a sting like of the scorpions, scorpions का मतलब जैसे बिच्छू का डंक मार रही हो, इस तरह की ठंडी हवा बह रही थी, ठीक है। So that he went back and sat again, वह इसलिए फिर वापस पुनः आ गया और बैठ गया। By the sting used fire and sting up, फिर से उसने पत्तियां इकट्ठा की और आग जलाई, ठीक है। The ashes to warm, और जो उसकी राख थी उससे उसे गर्माहट मिली। ही चिल्ड बॉडी, उसके, ठीक है, उसके शरीर में जो ठंडक महसूस हो रही थी उससे उसे थोड़ा सा गर्माहट महसूस हुई। Zebra was barking his lungs out, Zebra भी जोर जोर से भौंक रहा था। The nilgai were devastating his field, उस जो नील गाय थी उसकी फसल को पूरी नष्ट कर दी थी। And Halku went on sitting peacefully, Halku भी शांत बैठ गया। नियर the warm ashes, उस जो गर्माहट भरी राख के पास बैठ गया। हिज ड्रॉवीनेस, ठीक है, his drowsiness held him the motionless at thou he ropes, वह मानो लग रहा है कि एक रस्सी के जैसा बन गया हो, ना तो वो इधर उधर कर रहा है, मतलब वो सोचने लगा। Wrapped in the shawl he fell asleep, और अपने पूरे शरीर में ढक लिया साल और सो गया।
On the warm ground near the ashes, मतलब जो ग-, अ, राख पड़ी हुई थी गर्माहट के लिए, उस राख के पास जाकर के बैठ गया और उसे गर्माहट जब थोड़ी सी मिली तो नींद लग गई, झपकी लग गई उसको, ठीक है, एक निप लग गई। When he woke in the morning the sun was high and Munni was saying. When he woke, जब वह सुबह जगा, द सन वाज हाई, सूर्य निकल चुका था, एंड मुन्नी वाज सेइंग, और मुन्नी कह रही थी, do you think you are going to sleep all day, तुम्हें पता है कि तुम पूरे दिन सोए, you came out here, ठीक है, and had a fine time while the whole fields were being flattened. तुम पूरे दिन सोए, मतलब ये कह रही थी कि रात में भी तुम सोए और दिन भर भी सोए, इतना धूप निकल आई और तुम अभी जगे नहीं, तुम देखो चल करके पूरी फसल चर गई है, ठीक है। Was being flattened, Halku got up and said, Halku तुरंत जगा और बोला, then you are just come from the field, तब ठीक है, you have just come from the field, तुम अभी अभी खेत आई हो, यस हाँ, इट्स ऑल द रुइंड, सब बर्बाद हो गया, ठीक है। And you could sleep like that, और तुम यहाँ सोने के लिए आए हो, why did you bother to put off is the shelter anyway, ठीक है, तुम यहाँ पर फसल ताकने के लिए नहीं आए हो, तुम यहाँ पर सोने के लिए आए हो, तुम यहाँ सो गए और सारी फसल जानवर चर गए। कौन कह रहा? मुन्नी कह रही, किसको? हल्कू को कह रही है। हल्कू सॉट एंड एक्सक्यूज, हल्कू ने, ठीक है, सॉट, ठीक है, सॉट का मतलब होता आह भरी, उसके दिल से एक आह भरी आवाज निकली और वह an excuse, I nearly dead, लगता है मानो कि वह मरने के ठीक है जगह पर है, मतलब नियरली डेड का मतलब जैसे उसने फसल को नष्ट सुनने, अ, फसल नष्ट होने की बात सुनी और देखा तो मानो लग रहा है कि उसका दिल शांत हो जा गया, ऐसा उसे महसूस हुआ। And just manage to get through the night, और उसने मैनेज किया to get through the night and you are worry about your crop, और तुम इस रात्रि में तुम अपनी फसल को लेकर के चिंता नहीं कर रहे थे। I had such a pain in my belly, वास्तव में मेरे पेट में ठंडी से दर्द हो रहा था। I can't describe it, मैं इसे वर्णन नहीं कर सकता, इतनी कड़ाके की ठंड मुझे लग रही थी कि मेरे पेट में ठंडी के कारण दर्द हो रहा था। Then the two of them walked in the edge of their land, और देन टू ऑफ देम, दोनों में से, मतलब एक झबरा और एक हल्कू, दोनों में से वॉक टू द एज नहीं, then the two of them, दोनों मतलब पति और पत्नी जो है walk to the edge of the their land, अपने खेत के किनारे की ओर गए। He looked the whole field, उन्होंने अपने पूरे खेत को देखा। Had been trampled and the Jhabra was, uh, stretched out the underneath the shelter, ठीक है, और उन्होंने जब खेत देखा तो पूरी फसल नष्ट हो गई और झबरा भी जो है stretched out underneath the shelter of the he were dead, और वो भी खेत के मेड़ के पास मर गया था। कौन? झबरा। झबरा जो डॉग था वो ठंड के कारण मर गया था, ठीक है। हम्म, They continue to stare the ruined of field, और उन्होंने देखा कि उनका फसल पूरी तरह से नष्ट हो गया। Munni's face was so shadowed with the grief, Munni का जो चेहरा था दुख से भर गया, मतलब ऐसा चेहरा हो गया कि वह दुख से पूरी तरह से लिप्त हो गई। हल्कू वाज कंटेंट, लेकिन हल्कू के पास धैर्य था। मुन्नी सेड, मुन्नी ने कहा, now you have to hire yourself out to earn some money to pay off the rent and taxes. ठीक है, मुन्नी कहती है कि नाउ यू हैव, ठीक है, now you will have to hire, अब तुम जो है किराए पर जो जमीन लेकर के तुम फसल उगाते हो इसको उगाना बंद करो। Out to earn some money, और निकल जाओ कुछ पैसा कमाने के लिए। To pay all the rent and taxes, जितने भी रेंट है, किराए हैं, जितने भी ऋण हैं, उनको तुम उन, ठीक है, मजदूरी करके उन पैसों से तुम अब अदा करो, क्योंकि फसल की कोई उम्मीद नहीं है। With a content smile Halku said, ठीक है, हल्कू ने धैर्यपूर्वक स्माइल किया, बोला but I won't have to sleep night out here in the cold, लेकिन I want, लेकिन मैं यहाँ नहीं सो पाया, ठीक है, नाइट रात में, हियर इज द कोल्ड, यहाँ ठंडक बहुत थी, मुझे नींद नहीं आ रही थी ठंड से, लेकिन थोड़ी सी गर्माहट लगी और मैं सो गया। ठीक है, तो बेटा जी ये आपका पूरा हिंदी अर्थ है, आप लोग इसको पढ़ लेना। ओके, ये पूरा हिंदी अर्थ है, समझ रहे हो ना, ये पूरा हिंदी अर्थ है। आप लोग जैसे मैंने इसका एक्सप्लेन किया है आप लोग भी सेम वैसे ही कर लेना। बाकी हम लोग अब लोग बढ़ते हैं क्वेश्चन आंसर की बात करते हैं यहाँ से। How many characters there in the story January night, list them. कितने पात्र हैं इस कहानी में? तो there are three character in the story January night, they are Halku, Munni, Zamindar and Jhabra. ठीक है भैया, उसमें हल्कू मुन्नी एक हो गए, जमींदार और झबरा क्या हो गए, अलग अलग हो गए, है ना। तो हल्कू मुन्नी एक हो गए क्योंकि हस्बैंड एंड वाइफ हो गया, जमींदार जो लैंडलॉर्ड हो गया और झबरा, ये तीन कैरेक्टर दिए गए हैं। ठीक है, अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। Who was Halku? तो Halku was a tenant farmer. Tenant का मतलब होता है किराए पर खेत, खेती लेकर के किसानी करना, उसे कहते हैं टीनेंट फार्मर। ओके, आगे बढ़ते हैं। What was the present problem of Halku? Halku की प्रेजेंट प्रॉब्लम क्या थी? तो Halku was surrounded in the डेप्ट, क्योंकि हल्कू ऋण से पूरी तरह से लिप्त था। He had saved some money for him to buy a blanket. उसके ने कुछ पैसे खरीदे, मतलब इकट्ठा किए थे एक ब्लैंकेट, कंबल खरीदने के लिए। The landlord forced is to pay the money for, और जो लैंडलॉर्ड आया, जो जमींदार आया, उससे बहुत ज़्यादा फोर्स किया पैसा लेने के लिए। उसने किसी तरह से तीन रुपए बचाए थे ब्लैंकेट खरीदने के लिए, लेकिन लैंडलॉर्ड उसे आकर के ले लेता है। Okay, why did Halku need a blanket?
हल्कू को एक कम्बल की जरूरत क्यों पड़ी, ये क्वेश्चन है। तो Halku was a poor tenant farmer, Halku एक जो है गरीब किराए पर खेती लेने वाला एक किसान था। He had to sleep in the field at night, वह खेत में जाकर के सो जाता है, थोड़ी सी नीप, निप लग जाती है जबकि। He needed a blanket immediately, ठीक है, हाँ sorry, he had to sleep in the field at night, वह गर्मी सॉरी वह खेत में खेत की रखवाली करने के लिए और वहाँ थोड़ी बहुत नींद लेने के लिए एक कंबल की उसे ज़रूरत थी, इसलिए वह तीन रुपए बचाए हुए था। ही नीडेड अ ब्लैंकेट, उसे एक कंबल की ज़रूरत थी, इंटरमीडिएट, ठीक है, इमीडिएटली तुरंत ही, because he had to face intense cold in the fields at night, क्योंकि उसका जो चेहरा था वो क्या था, इंटेंस, इंटेंस का मतलब होता है इरादा, उसका ये इरादा था कि इस ठंडक में बचने के लिए इस बार हम एक कंबल ले लेंगे तो कम से कम मेरी बचत हो जाएगी, ठंडी मुझे नहीं लगेगी, ऐसा उसने सोचा था। अगले बढ़ते हैं, how were Halku's crop destroyed, कैसे हल्कू की फसल नष्ट हो गई। Halku were Halku went there with his dog Jabra guard the yields but they prove to be a failure and wild animal ruined the field, ठीक है, फील्ड होगा बेटा जी। कह रहा हल्कू वेंट there, हल्कू वहां गया, विद his dog, अपने कुत्ते के साथ, मतलब जबरा भी गया और हल्कू भी गया, गार्ड द फील्ड, फील्ड की रखवाली करने के लिए, फील्ड की रखवाली करने के लिए, बट they proved, लेकिन उन्होंने यह साबित कर दिया, failure is the wild animal, कि जानवर ने उनको असफल बना दिया, मतलब जानवर इतने झुंड में आए कि एक बार में ही पूरी फसल चर गए, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, what were the main problem before Halku and his wife Munni, ठीक है, हल्कू और उसकी पत्नी की क्या समस्या थी इसके पहले भी, तो the main problem before Halku and Munni were to guard their crops in the severe cold of January, ठीक है, विदाउट अ रग, ठीक है, without a rug and to pay dues of the landlord. कहने का मतलब ये हुआ कि जो उनकी जो मेन समस्या थी इसके पहले भी, Halku and Munni were to guard their crops, वो अपनी खेत की रखवाली कर रहे थे, in the severe cold of January, इस तरह की कड़ाके की Poos ki Raat में, विदाउट अ रग टू पे, क्योंकि उन्हें क्या करना था, जमींदार को जो ड्यूज लिए थे, पैसा लिए हुए थे, उसे अदा करना था, इसलिए वह फसल की रखवाली इस तरह कड़ाके की ठंड में कर रहे थे। आगे बढ़ते हैं, how did Halku take his failure, Halku जो है अपने काम में सफ-, असफल क्यों हो गया। Halku took his the very lightly, <clears throat> क्योंकि हल्कू ने इसे बड़े हल्के में लिया। He said, वह कहा, उसने कहा, that now at least I won't have to go out in the night, ठीक है, इस तरह की ठंडी में मैं खेत के पास नहीं जाऊंगा। अगर वो खेत के पास चला जाता तो ना जानवर क्या होते, भग जाते, लेकिन उस कड़ाके की ठंड में उसे ठंड भी लग रही थी, पेट में दर्द भी होने लगा, तो वो सोचा कि इससे अच्छा है मेरा झबरा डॉग जो है वहां भौंक रहा है, अब मुझे कोई जाने की जरूरत नहीं है, और इसको उसने हल्के में ले लिया और जानवरों ने इसके फसल को नष्ट कर दिया।
What kind of women was Munni, <clears throat> ठीक है, मुन्नी जो है what kind of किस प्रकार की महिला थी, तो Munni was the wife of Halku, Munni जो है हल्कू की पत्नी थी। At a typical house wife, वह क्या थी, एक टिपिकल गृहिणी थी। She was very concerned about her incomes, वह अपनी इनकम को लेकर के बड़ी ही <clears throat> कंसर्न थी। कंसर्न का मतलब उसको संज्ञान में था कि मेरी इनकम, मेरे घर का इनकम बहुत कम है और किराए पर हर बार खिस-, खिस-, किसानी लेकर के मेरे हस्बैंड करते हैं, लेकिन फिर भी साल भर हमारा पेट नहीं भरता अच्छे से। And husband however she was in the great trouble due to the poverty, किस प्रकार से वह अपनी गरीबी की समस्या को झेल रही थी, वो कौन थी, Munni. Was Munni, why did Munni suggest to Halku to give up the tenant farming? Munni कौन थी, उसने जो है अपने पति को ये जो किराए पर किसानी है इसे मना कर रही थी, ठीक है। आर इसके कैरेक्टर ऑफ मुन्नी या मुन्नी का चरित्र लिखिए। तो Munni was wife of Halku, a poor tenant farmer. Munni advise Halku, Munni सलाह देती थी हल्कू को टू गिव अप फार्मिंग, ये खेती करना छोड़ दो, and to work as a hired labour, और तुम कहीं जाकर के काम कर लो, जाकर के तुम्हें कुछ डेली पैसे मिल जाएंगे जिससे कम से कम साल भर परिवार का पेट तो भरेगा, जरूरत की चीजें भी तो पूरी होगी। By doing so he the least of got enough food to eat from, वही है ना कि इतना तुम्हें पैसा मिलेगा कि कम से कम भोजन तो मिल जाएगा पेट भरने के लिए। He should not have to pay land rent, वह जो किराया नहीं दे पा रहा है, कर्ज नहीं दे पा रहा, वो तो नहीं हो पाएगा। In farming whatever he earned he threw back into the got insulted in the bargain, ठीक है, अगर वो समय पर किराया नहीं दे पाता है, सरा-, समय पर ऋण नहीं दे पाता है, तो जो जमींदार लोग हैं या जिनसे वह पैसा ले रहे, ले रखा है, वो उसके घर पर आकर के उसकी बेइज्जती करते हैं, उसे गाली देते हैं। ये अच्छा नहीं लगता है। इससे अच्छा तुम ये फार्मिंग करना छोड़ दो, किसानी करना छोड़ दो, इसके बदले में तुम लेबरर का काम करो, तो इससे अच्छा तुम पैसा कमा सकते हो, ठीक है। तो ये था। What happened to their fields, फिर उनके खेत में क्या हुआ, यील्ड्स नहीं बेटा फील्ड है, ठीक है, उनके खेत में क्या हुआ, मतलब उसके खेत में क्या हुआ। Halku went there with his dog, Halku जो है अपने कुत्ते के साथ गया, टू गार्ड द फील्ड, अपनी खेत की रखवाली करने के लिए, अपने खेत की रखवाली करने के लिए। It they prove to be the failure, और यह साबित हो गया कि वो असफल हो गए, मतलब अच्छी तरह से अपने खेत की रखवाली नहीं कर पाए। As the wild animal ruined the yield field, और इस प्रकार से वो जो जंगली जानवर हैं, जो नील गाय हैं, उस उनकी फसलों को क्या कर दिए, पूरी तरह से नष्ट कर दिए। तो ये थे बेटा जी कुछ इंपॉर्टेंट, मैंने क्वेश्चन आपको सारे करा दिए हैं, ये सारे कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बेटा जी।
इनको आप लोग एक दो बार ज़रूर पढ़ लेना, क्योंकि आप जानते हैं कि आपके ये इंग्लिश रीडर से भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आते हैं, वो सब्जेक्टिव के रूप में भी आते हैं और ऑब्जेक्टिव के रूप में भी आते हैं। इसमें इसमें बेटा जी अगर बात करें तो सब्जेक्टिव क्वेश्चन भी बनता है, सब्जेक्टिव क्वेश्चन भी आपके एग्जाम में बनता है इस इस बुक से, और अगर बात करें तो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन भी आपके एग्जाम में इससे बनता है, ठीक है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं जो मैंने आपको सब्जेक्टिव क्वेश्चंस करा दिए हैं। अब इसका ऑब्जेक्टिव क्लास नेक्स्ट क्लास में होगी, तो आप लोग ये क्लास को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों मित्रों तक शेयर करना, क्योंकि इंग्लिश रीडर आप लोगों को ये भी है कि केवल हमारी पैनोरमा बुक है, उसमें प्रोज पोएट्री सेक्शन है, बाकी आप ग्रामर पढ़ते हैं, लेकिन ये नहीं पता है कि आपकी इंग्लिश रीडर भी बुक है, यहाँ से भी 10-12 नंबर का क्वेश्चन हर बार बोर्ड एग्जाम बनाता है। तो आप लोग ज़रूर देखना इस वीडियो को, अपने दोस्तों मित्रों को मित्रों तक ज़रूर शेयर करना इस सेशन को, ठीक है। और अगर आप पहली बार आए हैं तो चैनल को एक बार लाइक कर दीजिए और शेयर कर दीजिए और सब्सक्राइब कर दीजिए। फिर मिलते हैं अगली क्लास में। कैसी रही क्लास सारे बच्चे कमेंट करके ज़रूर बताएंगे। ये कहानी कैसी लगी हल्कू वाली, बहुत ही इमोशनल कहानी है, बहुत ही प्यारी कहानी है, ठीक है। गरीबी को किस तरह से वो झेल रहा था, ये बहुत ही प्यारी कहानी है, मैंने पूरा एक्सप्लेन कर दिया है, पूरी बातें आपको बता दिया है, क्या कहानी का मोरल है। तो इमोशनल स्टोरी है। अगली क्लास में मिलते हैं ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन के साथ, तब तक आप लोग स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। Bye everyone, love you.